पंजाबी समाज ने बुद्बाजार इस्तेत होटल ग्रांड साई में कमिटी का गठन और समान समारो आयोजित किया जिसमें पंजाबी समाज को अपने हग के लिए जागरूप करने के लिए सांसकतिक कारिक्रमों का आयोजन और संगठित रहकर एक दूसरे के सुखदुख का भागिदार बनने का नेने लिया गया कारिक्रम के अध्यक्षता आहुजा ग्रूप के डारेक्टर मनोज आहुजा और संचालन कमल गुलाटी ने की कालक्रम में मुख्यादिती समाज सेवी मनोज आहुजा, चड़ा गुरूप के डारेक्टर गुर्जीत सिंग चड़ा, अमर्जीत सिंग अरोडा, मदन गोपाल भंडूला, वुपेंद्र सिंग बाली, सुनील अरोडा मुख्यादिती के रूप में मौजूद रहे आज ग्रिश भंडूला जी ने एक पंजाबी संगठन त्यार करा है, जो की समाजी सेवा के लिए, शेहर की सेवा के लिए आगे रहेगा सम्मिल जुटके गरीबों की और शेहर की सेवा करें, मेरा तो यही कहना है बनाया है पंजाबी संगाज का, यह आगे बढ़ेगा? यह आगे बढ़ेगा, बढ़ना चाहिए, आज काफी बंदे आये थे, काफी काफी मेंबर यहाँ पर कठे हुए थे आज, क्या कारना करते हैं? मैं उसे वही कैमरा करता हूँ कि यहाँ पर शेहर रिख लिए अच्छे से काम करें इस अवसर पर कमिटी का गठन करते हुए सर्वसमती से गिरीश वहनडूला को अध्यक्ष चुना गया, कमल गुलाटी और सरदार गुर्मीज सिंग बेदी को महमंत्री का दाइत्व सौपा गया पंजाबी समाज जो बिखरा हुआ है उसको एक मंच में लाने के लिए हमने संगठन का निर्मान किया है जिसको पंजाबी महासबा नाम दिया है इसका कारह यही होगा कि शहर में जितनी कलोनियों में पंजाबी समाज रहता है उनको एक जुट करने का काम होगा हमने लगबग 30 पला दिवारी इसमें बनाए है जिनका काम यह रहेगा हर छेत्र से एक पला दिवारी लिया है इनका काम ये रहेगा कि सबको संगडित करना है पंजाबी समाज में संपन समाज है ये और हर तरीके से हर समाज में स्वयोग करता है शहर में कोई भी करोना काल सा करोना काल में पंजाबी समाज ने बहुत कारे किया वो दिल से कारे करता है क्योंकि उसने पाकिस्तान से आने के बाद प्यूड़ा शेली है इसलिए वो दिल से समाज में सेवा करता है और इस समाज को जोडने के लिए ये संगडन बनाए गया है कि आप लोग एक ही मंच पर एक साथ बात करें अगर कोई बिखराओ है भी तो हमारे समाज के जो बरिष्ट हैं जो बुजुर्भ लोग हैं वो कोशिक ये करें कि एक ही मंच पर सब लोग आ जाएं अजीव गुलाटी, सचिन नागर, परमिंदा सिंग, प्रिंस, सुर्जीज सिंग, अशोक महरोत्रा, सनी छावडा, गुलचन आहुजा को मंत्रीपत की जिम्मेदारी सौफी गए और मोतिलाल ग्रोवर, नवीन गुंबर, सुधीर, गंगनेजा, राजेंद्र सिंग को कारेका सदस्य बनाये गया, राजनीतिक पार्टियों द्वारा पंजावी समाज को भी टिकेट देने के लिए कहा गया